नमस्कार दोस्तों आपका बदोस्ट स्वाकर दोश्टीन में आजम बात करने वाले किस तरह से आप हैपी इंडिपेंडेस डे वीशिंग के वेबसाट बना सकते हो तो आज मैं आपको पूरी डेटेनमेंट सिखाऊंगा किस तरह साब जहबस्टे आपकी खुद की वेबसाट की मुद्स से अरनिक कर सकते हो तो यह सब को जाने के लिए वीडियो देखते रहे हैं तो देखे सबसे पहले वीडियो स्टार करने से पहले मैं आपको बजाना चाहते हो कि यह जो स्क्रीप है वो अल्रेडी नेट पे अवालेबल है यानि कि इस पे बहुत ही सारे ब्लोकर और यूटूबर वीडियो भी बना चुक है साथ और साथ यह बिल्कूल फ्री अवालेबल है डाउनलोड करने के लिए लेकिन आज जो मैं आपको बताने वाले हो स्क्रीप में मैं थोड़ा मोड़के पेशन किया है कुछ एड़ किया है यह सब ही के क्योंकि जो जितने भी ह कि जो स्क्रीप है वो की स्तरह की है तो स्क्रीप को स्क्रीप आपको देखी देगा कि मैं ने लोकली इस औपन किया है आप कोई भी विजीटर आपकी वेबgeleicz को विजिट करता है और इसका नाम यहाँ पर एड़ करता है तो इस तरह से विष्टिंग होगा देखे इस तरह से wishing you happy independence day और एक quote लिखा है इस तरह से तो यहीं script को आप किस तरह से बिल्कुल free में download कर सकते हैं इसके अब हम आगे की बात करते हैं तो देखिए अगर आपको यह script download करने है बिल्कुल free में तो वीडियो को description में आपको एक link भी लेगी download now इस पर आपको क्लिक करना है इस तरह से तो google drive open होगी और वहां जाके आपको script को download करना है देखिए google drive successfully open हो चुक है इसके बद आपको download बटन पर क्लिक करके इस script को आपके local computer में सबसे पहले डाउनलोड करना है तो देखिए अगर आपको इस file को unlock करना है क्योंकि यह file password protected है अगर आपको इस file को unlock करना है तो video देखना composite है और currently आप वीडियो देख रहे है तो अब मैं आपको password बताता हूँ कि तो इसका password क्या है तो सबसे पहले आपको अगर यह file को download करनी है, और download करने का बाद है आपको जाना है आपके download folder में और वहाँ जाके आपको इस file को export करना है देखिए आपको तक हैदगा independence दे और आपको right के लिक करके आपको Extract file पर करना है तो यह इस दो file एक्सेट करने से पहले आपको पासवर्ड एक्सेट करना पड़ेगा जैसे आप OK बटन पर करोगे तो देखिए आपके लिए मैं जर्च यहां पर पासवर्ड का ओप्शन एनेबर करके रखता हूँ और आपको यहां पर लिखना है इस तरह से इस तरह सब एक बार इस पासवर्ड को रिमेंबर रख लिए यह तो आप कहीं पीसे नोट कर सकता हो क्योंकि आपको भी से यूज़ करना है इसके बद आपको क्लिक करना है तो यह फाल सक्सेसफुल एक्सरेट हो जाएगी देखे इंडिपेंडेस देव तो आपके सामने एस तरह के स्क्रीप आजगी अब आपके पास सक्सेस्फुल स्क्रीप आचुकी है इसके बद आपको कुछ भी नहीं करना है आपके पाँस आपका डोमेन होगा यह तो आप इससे ब्लोगरम भी यूज़ कर सकता हो तो यहां पर मैं यूज़ करने वाल एक Custom Domain तो इसके लिए यहां पर मेरा cPanel open है cPanel open करने के बाद मैं already यहां पर एक domain को सब पहले से मिनने configure कर रखे रखा है ताकि जो आपका और मेरा time waste ना हो तो देखिए यह domain है और domain बिल्कुल टेड़े है यूज़ करने के लिए देखिए इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है आपका domain connect होता है इसके बाद आपको स्वीप पनेल ओपन करना है इसके बाद आपको जाना file manager में और वहां जाके आपको जो recently आपने script डाउलोड की है इस script को आपको डाउलोड आपके server में upload करना है तो हम सबसे पहले default file को delete करते है इसके बाद आपको upload बटन पर क्लिक करना है इसके बाद आपको select file करना है और जो आपने recently डाउलोड करके exit की है independent step इस पर आपको जाना है और आपको देखिए यहां पर यह सभी file को एक एक करके आपको आपके server में upload करना है तो देखिए सभी file successfully server में upload हो चुकी है बिल्कुल लैटवेट आपकी website होगी और आसानी से rank भी होगी और traffic भी आएगी जैसे independence यह आएगा अब हम reload करके check करते है देखिए आपको देखिए सभी file हमारे successfully server में आ चुकी है इसके बाद आपको इस domain को एक बार refresh करना है अब देखिए हमने जैसे domain को refresh किया तो यहां पर एक pop-up आया इसके अंदर लिखा है कि enter your name तो देखिए मेरा name यहां पर लिख लाता हूँ इस तरह से अब मैं OK बटन पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यह सक्सेस्फुली वर्क करने लगी है तो इस तरह साप इसे यूज कर सकते हैं इसके बाद हम एडसेंस की बात करते हैं तो देखिए एडसेंस की एड़ आपको इसमें लगाने के लिए सबसे पहले आपको index.html को एडिट मोड में open करना है औ और इसके बाद आपके पांस चाहिए आपका अपरूल एडसेंस अकाउंट तो है आप इसे यूज कर पाऊँगी क्योंकि आपको इस फेबिट की मुद्ध से अपरूल तो नहीं मिलेगा तो एडसेंस अकाउंट सबसे पहले में ने open कर लिया आपके एड़ यूनिट पे औ जो देखे यह responsive आपको देखा देखाए हुँआ इसका code ले लाता हो अब देखे code हमारे 5 आसु काई से copy करना है और जैसे के में आपको बहले बता इस तरह से इस script के अंदर आपको option लेगा देगा अपको आपको अपको पेस्ट करना है इसके बाद फिर से इसके नीचे अप पर पेश करने लगे में यहीं हाँ में तो आपको सक्षेस्फूल Erik्प करणे ऐसके बाद चैनल इसा हो आपको के अंडर मेरा एड्सेंस का कोड नहीं होगा तो आपको आपका एड्सेंस का कोड एड़ करनाहा है अब देखे इस तरह से और आपको टोप में भी शोग होगी तो दो एड़निट आपने लगा दिये इसके बाद आपको इसे सोचली मीडिया पर शेयर करना है तक कि आपकी वेहड़ पर कुछ ट्राफिक है इसके मुद्ध से आसानी से आप अर्निंग कर पाऊ तो देखे यह तो हमन में अब आपको कुछ भी नहीं करना कि इस एक ब्रावजर को ओपन करना है यहां पर हम ओपन करने थे मुझेला फायरफॉक्स इसके बाद जो भी आपने रिसेटली लिंक को शेयर किया होगा इस लिंक को कोई भी विजिटर ओपन करेगा तो इसे होगी ओपन आपकी वेबस सकते हो इसके बाद ओके बटन पर किलिक करना है तो देखिए सक्सेसफुली आप यहां पर वेबसाइट वर्क कर रहे है विशिंग हैपी इंडिपेंडेंस दें और जैसे कि मैं आपको पहले बताया है जो आपकी एड़ यूनिट है वह एक्टिव होने में थोड़ा टाइम लगेगा इसके बाद यहां पर दो एडिविंट शो होगे इसके मदर सब आसानी से अर्णिंग कर पाऊँगे इसके बाद देखिए अपको शेरिंग की बात करते हैं तो आपको स्क्रिप के अंदर एक मोड़ा के फेशन करना पड़ेगा क्योंकि जैसे कोई भी यूजर इस शेर करता हूँ इसके बाद बटन पर क्लिक करता हूँ तो आपको देखा देगा इसके बाद में से शेर करता हूँ तो क्या हो देखिए विशिंग यू हैपी इंडिपेंडेंस देटू 15 ओगस्ट 2018 इसके बाद लिखा होगा कि टॉस्ट इस ब्लू लाइन एंटर यॉर ने इसके देखिए आपने देखा इंडर मोबेल में कि मोबेल में भी परफेक्ट वर्क करती है स्क्रीप तो आपको उस्टाइटी से डाउलोड करके यूज करना है तो बस आसके वडियो में रहें तक था शरकत आपको बहुत यह पस्मना होगर पसंद आदेट वडियो को आपको ऐसे हेलफूल वीडियो मेलते रहें थांक्यू पर वशिंग दिस वीडियो